नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कहा है कि केंद्र सरकार आपदा की इस घड़ी में हिमाचल का पूरा सहयोग कर रही है। इसके बावजूद मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू द्वारा केंद्र से कोई आर्थिक मदद न मिलने की बात कहना दुर्भाग्यपूर्ण है। जयराम ठाकुर ने शिमला में एक बयान में कहा कि मुख्यमंत्री आरोप लगाने की बजाय प्रभावितों तक राहत पहुँचाने का काम करें। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार एक सप्ताह के भीतर आपदा राहत के तहत तीन सौ चौंसठ करोड़ रुपए की दो किस्तें प्रदेश को जारी कर चुकी है और तीसरी किस्त भी बहुत जल्दी जारी होने वाली है। इसके अलावा केंद्र की टीम आज से प्रदेश में नुकसान का जायजा लेने आ रही है और इसकी रिपोर्ट के आधार पर आगे की वित्तीय मदद तय होगी। जयराम ठाकुर ने कहा कि उन्होंने मंडी और कुल्लू जिलों का अब तक दौरा किया है और वहां हालात बहुत खराब हैं। जिन लोगों के घर बाढ़ में नष्ट हो गए हैं, उन्हें अभी तक सरकार की ओर से तंबू भी उपलब्ध नहीं करवाए गए हैं। बिजली, पानी और संचार व्यवस्था का भी बुरा हाल है। आपदा को बीते एक सप्ताह से अधिक का समय हो चुका है, लेकिन अभी भी बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में लोग बूंद बूंद पानी को तरस रहे हैं। नेता प्रतिपक्ष ने कहा कि आपदा की इस घड़ी में भी मुख्यमंत्री ने राज्य में डीजल के दाम बढ़ाकर प्रदेश के लोगों पर बेवजह आर्थिक बोझ डालकर उनके साथ भद्दा मजाक किया है। उन्होंने कहा कि आपदा की इस घड़ी में राज्य के लोगों को राहत की बजाय उनकी जेबें और खाली करने वाले मुख्यमंत्री को केंद्र पर बेबुनियाद आरोप लगाने का कोई अधिकार नहीं है। जयराम ठाकुर ने कहा कि मुख्यमंत्री को आधारहीन बातें करने की बजाय पुनर्वास कार्यों पर ध्यान देना चाहिए। उन्होंने कहा कि प्रदेश में अभी भी कई जगह ऐसी हैं जहां कोई सरकारी सहायता नहीं पहुंची है और लोग शासन व प्रशासन का रास्ता देख रहे हैं। जयराम ठाकुर ने कहा कि भाजपा के राष्ट्रीय नेताओं से लेकर बूथ लेवल के कार्यकर्ताओं तक सभी प्रभावित लोगों की मदद में लगे हैं, जो फिर भी मुख्यमंत्री गैर जिम्मेदाराना टिप्पणियां कर रहे हैं।